अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानी और मेरे भारतीय मुस्लिम्स को। जो जो मुस्लिम मेरे फॉलोअर्स हैं, ये उन लोगों के लिए स्पेशली वीडियो है। इसलिए है क्योंकि जब मैं अपने कमेंट्स पढ़ती होती हूँ तो आप लोग पंजाबी भी समझते हो, आप लोग हिंदी भी समझते हो और उर्दू तो आपकी है ही सबसे माशाल्लाह फेवरेट। तो मैं सोचती हूँ कि यार I make special, मैं गोरे लोगों के लिए, अंग्रेज लोगों के लिए मेरा इंग्लिश चैनल है दाई डॉक हर वाला मेरा, पंजाबी मेरे फॉलोअर फैमिली के लिए डॉक्टरनी वाला यूट्यूब चैनल है और हिंदी वाला तो ये डॉक्टर ब्यूटी है ही। तो भाई कहीं ना कहीं इतने सारे जो मेरे मुस्लिम फॉलोअर्स हैं वो उनके लिए कुछ स्पेशल क्यों नहीं करती मैं कभी भी। तो मैंने सोचा I will make a video specially अपने मुस्लिम बहनों के लिए, बहनों और भाइयों दोनों के लिए। तो ये वीडियो ओरिएंटेड ही सिर्फ मुस्लिम कल्चर के लिए है। क्यों है ये आपको वीडियो में आगे पता लगेगा। तो होता क्या है कि हम सब स्किन केयर की बातें करते हैं ना, तो बाय the way मेरे को हिजाब बांधना नहीं आता, मैंने बस ऐसे ही ट्राई किया है, पता नहीं क्यों, जिसमें को फीलिंग आ रही थी कि I should wear a hijab video में। मुझे पता बाल नहीं नजर आने चाहिए, पर क्या करें, बाल है ही इतने छोटे से, वो <laughs> निकली जा रहे हैं। तो एनीवेज इंडिया में बात करते हैं। अगर आप इंडियन मुस्लिम हो तो भाई आपको एक ही ब्रांड है जो मुझे पक्का पता है कि वो हलाल है। और अगर आप स्ट्रिक्ट ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम फैमिली से और आप कोई भी ऐसी चीजें इस्तेमाल नहीं कर सकते हो जो भी आपकी आ, मतलब जिनमें कुछ भी हराम इंग्रेडिएंट्स हो, तो आप हलाल इंग्रेडिएंट्स ढूंढते हो। तो अब तक जो मुझे दो तीन ब्रांड्स पता है हलाल, एक तो सबसे फेवरेट जो है वो ईबा हलाल ब्रांड, उसका नाम ही हलाल है, तो वो बिल्कुल हलाल है, wuzu फ्रेंडली है। And I know you guys love wuzu, like wuzu is the best thing. So अगर आप wuzu करते हो तो आपको फिर ईबा हलाल के ब्रांड के <clears throat> जो भी फेस स्प्रेज या उनके टोनर्स हैं, you will love them. और उनका एलोवेरा रेंज सबसे बेस्ट है, तो आप ईबा हलाल वाले जो भी हैं वो उसकी रेंज ट्राई कर सकते हैं क्योंकि उसमें सारे जन्नत के फ्रूट्स वाले इंग्रेडिएंट्स हैं, तो you will love that. Next चीज जो आप कर सकते हो, आप एक जूसी केमिस्ट्री है, इवन जो लोटस है वो भी उसमें ऑलमोस्ट हलाल इंग्रेडिएंट्स ही है, ऑर्गेनिक है। बायोटिक भी हलाल इंग्रेडिएंट्स में ही गिना जाएगा। ये कुछ ब्रांड्स हैं जो आप बहनें यूज कर सकती हैं। अब हलाल के अलावा आप लोगों को मेरे को ये बताना है कि जैसे एक तो हिजाबी मुस्लिम्स होती हैं, एक होते हैं जो सिंपल नॉर्मल जैसे नॉन ऑर्थोडॉक्स शहरों में रहने वाले मुस्लिम्स जो कुछ चीजें फॉलो करते हैं कुछ नहीं, तो उनको तो फर्क नहीं पड़ता, वो तो सब कुछ ही यूज कर लेते हैं। लेकिन कुछ आ, ऐसी आ, मेरी बहनें हैं, बहुत ही रिस्पेक्टेड बहनें, जो बुर्का पहनती हैं और बुर्का भी उनका फुली कवर्ड होता है, कईयों की आईज होती है, कईयों की आईज भी कवर्ड होती है। तो उन मेरी बहनों के लिए एक दिल से रिक्वेस्ट है, भाई I know आप लोगों को सन टैन का कोई इशू नहीं है, ठीक है, पर आप लोगों के केसेस में आप सब मेरी मुस्लिम बहनों को, क्योंकि मैं जब कॉलेज में पढ़ती थी वहां पे ना सहारनपुर के पेशेंट्स बहुत आते हैं और सहारनपुर में बहुत से मुस्लिम्स हैं। एंड सहारनपुर से मेरे को वहां पे पेशेंट्स को देख के मेरे को ये रियलाइज हुआ कि वहां पे बुरखा पहनती है बहुत सी लेडीज। बुरखे पहनने से सबके ही विटामिन डी कैल्शियम की कमी होती ही होती है। तो अगर आप मुस्लिम हैं और आप काला वाला proper face cover, full body cover बुरखा पहनती हैं, तो मैं एडवाइस करूंगी बिना सोचे समझे, बिना पूछे किसी से, नहीं डॉक्टर से पूछ लो, अपना टेस्ट भी करवा लो, लेकिन ऑलमोस्ट हर एक जो मुस्लिम मेरी बहन है वो विटामिन डी डेफिशिएंट या कैल्शियम डेफिशिएंट होती ही होती है। फिर भी एक बार टेस्ट करवा लो क्योंकि वो तुम्हारे लिए बेहतर रहेगा, एक बार कंफर्म हो जाएगा। क्यों कह रही हूँ? क्योंकि विटामिन डी की एब्जॉर्प्शन धूप से होती है। तुम्हारी स्किन के ऊपर जब धूप पड़ती है ना तो फिर तुम्हारी बॉडी में वन टू फाइव डाईहाइड्रोकोलेकैल्सीफेरॉल, मतलब बेसिकली यार लोचा सारा कैल्शियम का है। कैल्शियम तुम्हारे शरीर में बनता है जब तुम विटामिन डी की मतलब धूप के एब्जॉर्प्शन से विटामिन डी, विटामिन डी से कैल्शियम रेगुलेशन होती है। तो मुक्ति बात, खत्म होती बात यह है कि कैल्शियम के लिए तुम्हें थोड़ा कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा। दूध पीने से मेरा मेरे को कोई वो नहीं है, अगर पिंपल आते तो मत पियो, बाकी तुम्हारी मर्जी है। मैं रोकने वाली बैठी हूँ, नहीं रोकना तो मत रोको, कोशिश करो कि दूध थोड़ा अवॉइड, लेकिन तुम कैल्शियम जो एक गोली होती है calcium magnesium vitamin D, Calmag D करके आती है, वो खा सकते हो। कोई भी कैल्शियम की गोली खा सकते हो जिसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम और विटामिन डी जरूर हो। अगर ये खा सकते हो तो वेरी गुड, इसको खाओ, ठीक है। पानी के साथ ले लो, दूध के साथ ले लो, शाम के टाइम खाना खाने के बाद ले सकते हो। दूसरी चीज जो तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है कि अगर जैसे तुम लोगों के जो क्लोथिंग होती है, तुम लोगों के कपड़े होते हैं, वो हमेशा कवर्ड रहते हैं, तो फंगल इन्फेक्शन भी बहुत कॉमन है मेरी मुस्लिम बहनों के। ये सब मुझे इसलिए पता है क्योंकि मेरे पेशेंट्स बहुत थे वहां पे, मुस्लिम पेशेंट बहुत थे। तो जब आपके फंगल इन्फेक्शन होती है तो आपको हमेशा डॉक्टर बोलेगा खुले कपड़े पहनो, हवा लगने दो और you know बहुत ड्राई रखो। पर आप एंटी फंगल खा खा के भी थक गए हो, आप एंटी फंगल्स लगा लगा के भी थक गए हो, आपके फंगल फंगस इन्फेक्शन ठीक नहीं होती है। अब तुम कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि बुर्का पहनना तो तुम नहीं छोड़ सकते ना, हिजाब पहनना <clears throat> नहीं छोड़ सकते हो, तो तुम कर क्या सकते हो, तुम हमेशा अपने पास वो डस्टिंग पाउडर होता है ना, डस्टिंग पाउडर का मतलब क्लोट्रिमाजोल पाउडर होता है, अपने घर पे रखो ही रखो, सबको वो यूज करना चाहिए, स्पेशली मुस्लिम बहनें जो हर वक्त बुर्का पहन के रखनी, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, तुम क्लोट्रिमाजोल पाउडर घर पे रखो। तुम्हें डॉक्टर ने भी दिया ही होएगा क्लोट्रिमाजोल पाउडर, उसको डस्टिंग पाउडर भी बोलते हैं, ठीक है, किसी भी ब्रांड का लेके जहां जहां तुम्हारे फंगल इन्फेक्शन है वहां पे तुम, नहीं भी फंगल इन्फेक्शन है ना, आर्म पिट्स हो गए, अपनी ब्रेस्ट के नीचे वाला एरिया हो गया, बैक हो गए, बटक्स हो गए, ठीक है, अपनी पेट वाला एरिया हो गया, इस जगह पे हमेशा रोज पाउडर लगाया ही लगाया करो, डस्टिंग पाउडर। अगर तुम्हारे फंगल इन्फेक्शन तुम्हें पता है कि होती होती है, स्पेशली बुर्का पहनने की वजह से जब स्किन टाइट टाइट रहती है ना अंदर से, तो उसकी वजह से you need to apply that, ठीक है। अब जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज वो है कि तुम कैल्शियम वाला हो गया पॉइंट, ठीक है। अब मेरे पाकिस्तान वाले भाई बहनों के लिए, अब मुझे जितनी बार भी मैंने कोशिश की है ना आपकी वेबसाइट्स खोलने की, I don't know, ये जो आ, बहुत गंदा सा सिलसिला है ना इंडिया पाकिस्तान का, इसकी वजह से ना हम लोग एक नहीं हो पाते। हम एक ही थे पहले, ठीक है ना, लाहौर से इधर आए थे हमारे पूर्वज और उसके बाद फिर जो बंटवारा हुआ, it it is the saddest thing, मुझे सबसे बुरी चीज लगती है कि ऐसा हुआ। लेकिन अब you know we can't do anything, हम नहीं लड़, मैं अकेली तो बिल्कुल नहीं लड़ सकती हूँ, but I really have a lot of respect for Islam religion, बहुत ज्यादा मेरे दिल में you know I मतलब जैसे जितना मुझे विश्वास वाहिगुरु पे है, जितना मुझे विश्वास विश्वास राम जी पे है, उतना ही मुझे विश्वास you know अल्लाह ताला पे है कि you know जो भी इस दुनिया में होता है, जो भी कुदरत में होता है, वो भगवान की मर्जी से ही होता है। तो अगर ये बंटवारा हुआ भी था तो भगवान की कोई मर्जी है जिसकी वजह से डिफरेंसेस हैं, लेकिन मैं मन में कोई डिफरेंस नहीं मानती हूँ। बस बुरा तब लगता है जब मैं गूगल पे सर्च करने लगती हूँ कि पाकिस्तान में स्किन केयर ब्रांड्स के बारे में नॉलेज इकट्ठी करने के लिए, तो वेबसाइट ही नहीं खुलती है भाई। मतलब <laughs> क्या, अभी भी मुझे पता है कुछ ऐसे बदतमीज लोग नीचे कमेंट करेंगे इंडिया पाकिस्तान वाली बात पे कि आपने क्यों वीडियो बनाई फलाना ढमकाना। भाई अब मेरे मेरा चैनल है, मैं जिस मर्जी टॉपिक पे वीडियो बनाऊं। अब मैंने सोचा कि हमेशा कमेंट्स में तो सबसे ज्यादा मेरी मुस्लिम बहनें भी होती हैं, तो मैं उनके लिए क्यों ना एक स्पेशल वीडियो बनाऊं, तो ये स्पेशली इसलिए आप लोगों के लिए थी। दूसरी चीज ये है कि मुझे पता है चाहे आप बुर्का पहनते हो, आपको स्किन केयर का शौक है, तो भाई जब आप wuzu करते हो तब आप स्किन केयर जो आ, मैं पानी वाली चीज कह रही हूँ, तो आप अपने तरीके से, अपने रिलीजन के, अपनी फैमिली के तरीके से उसको मॉडिफाई कर सकते हो, लेकिन फेस के ऊपर वो एक रुपए वाली स्प्रे वाली चीज करना मत भूलना, चाहे इसको wuzu के तरीके से कर लो। नेक्स्ट चीज जो आती है, पाकिस्तान के ब्रांड्स मुझे नहीं पता लगे, फिर भी कुछ ऐसे ब्रांड्स है जैसे सेंट ईव्स है, ठीक है, पॉन्ड्स भी I think मिल जाएगा आपको वहां पे, वैसलीन ब्रांड मिल जाएगा, निविया ब्रांड मिल जाएगा, ये सब थोड़े इंटरनेशनल ब्रांड्स है, मुझे नहीं पता वहां पे लोकल कौन से ब्रांड्स है। जो भी हो, स्टेरॉइड ट्यूबों से बहनों आपको भी दूर रहना है। वहां पे ब्रांड और बिकते होंगे पर बिकती स्टेरॉइड ट्यूब है पाकिस्तान में भी बहुत है, इंडिया से ज्यादा ही बिकती है, मुझे पता है, ठीक है, पेशेंट्स ने बताया, तो वो तो आपको लगानी नहीं है। अब स्टेरॉइड कौन सी होती है, फिर से वही जिसके ऊपर बीटामिथासोन, फ्लूटीवेट, मोमेटासोन, ठीक है, कोई ट्यूब के ऊपर ट्राई ग्लो, ट्राई लूमिना, ऐसा करके कुछ भी लिखा हो ना, स्किन लाइट, मतलब ऐसे इंडिया में तो ये ट्यूब्स है, मुझे नहीं पता आपके कौन सी हैं। अगर ऐसी वाली ट्यूब्स हैं तो भाई उनसे थोड़ा सा, थोड़ा उनसे दूर ही रहो, तुम मत लगाओ उनको चेहरे पे, तुम्हारे चेहरे वैसे ही खुदा ने इतने सुंदर बनाए हैं, तो उनको ट्यूब लगा के खराब मत करो, ठीक है। और एक और चीज बताना चाहती हूँ कि भाई अगर तुम्हारे वहां पे, मतलब अगर तुम्हारी डाइट में गर्म चीजें बहुत है, जो कि मुझे पता है तुम लोग मीट खाते हो और हम भी खाते हैं, like me being a Punjabi I also eat meat, पर अगर तुम लोग जैसे ज्यादा खाते हो और मुझे पता है कि वहां पे दाल में भी दाल गोश्त होता है, I know it's very hard, जो इंडियन लोग देख रहे हैं वो सोच रहे हैं कि दाल गोश्त क्या होता है, मुझे पता पाकिस्तान में बहुत कॉमनली मिलता है दाल गोश्त, और आपकी लाहौर स्ट्रीट के बारे में भी पता है, वहां पे ऐसे हर वक्त आवाजें आती रहती हैं, टक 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 मीट कट रहा होता है, और you know it's Lahore night food street है ना वहां पे आपकी। तो एनीवेज कुछ चीजें हमें पता है पाकिस्तान के बारे में, बट हम बात कर रहे हैं अभी आपकी स्किन केयर की। तो स्किन केयर का मुझे ज्यादा पता नहीं लग पाया, लेकिन फिर भी आपको बोलूंगी स्टेरॉइड वाली चीजों से एक तो दूर रहो। दूसरी चीज जो लोकल इंटरनेशनल ब्रांड्स होते हैं, जैसे गार्नियर हो गया, लोरियल हो गया, मेबलिन हो गया, ठीक है, ऐसे वाले ब्रांड्स अवेलेबल है। तो जो मैं ब्रांड्स बताती होती हूँ तो एटलीस्ट आप वो वाले बाय क्यों। मुझे पता है कि कुछ लोग मेरे को मैसेज करके बता रहे थे कि बायो ऑयल आपके वहां पे तीन हजार का मिलता है, ऐसे होना नहीं चाहिए भाई, पता करो अच्छे से। कोई तो शॉप्स होंगी आपके वहां पे जो इंटरनेशनल सामान बेचती हैं, कोई ऐसे ऑनलाइन रिटेलर्स लड़कियां होंगी, क्योंकि एडवांस्ड है यार पाकिस्तान, इतना भी बुरा हाल नहीं है, मुझे पता है। तो तुम पता करो आसपास कहीं से कि तुम्हें कहीं से ओरिजिनल वाला बायो ऑयल मिल जाए। अगर तुम्हें वीडियो देखनी है ओरिजिनल और फेक की, वो मैं वैसे भी डालने वाली हूँ, पर तुम्हें मुझे बताना उसके बारे में कि तुम्हें पता लगा कि नहीं, ठीक है। नेक्स्ट चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको समझाना चाहती हूँ वो ये है कि अगर आप मुझे कमेंट करते हो ना, तो जब आप अच्छी अच्छी चीजें लिखते हो और आप ऐसे इंशाअल्लाह माशाअल्लाह लिखते हो। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मुझे बहुत खुशी होती है वो कमेंट्स पढ़ के कि मैं सिख हूँ, I am doctor Harneet Kaur, और सिख होने के नाते हम एक्सपेक्ट करते हैं कि शायद मुझे अपने लोग ही पसंद करेंगे, भारतीय ही करेंगे, पर जब मुझे पता लगता है कि लोग लिखते हैं I am from Pakistan, भाई ऐसे ना सीना चौड़ा हो जाता है कि यार लाइक आउट ऑफ कंट्री भी लोग मुझे जान रहे हैं, पहचान रहे हैं और प्यार दे रहे हैं। तो मेरे बस दिल की एक इच्छा है कि अगर तुम लोग जैसे पाकिस्तान से और मुझे मेरी वीडियोस देखते हो तो भाई प्लीज एक यूनिटी सी शो कर दो, इंडिया के साथ ऐसे दिल बना के पाकिस्तान, इंडिया पाक, लव पाकिस्तान या पाकिस्तान लव इंडिया, ऐसे करके ना कमेंट में लिख देना, या फिर ऐसे कुछ भी डॉक्टर हरनीत इंडिया लव पाकिस्तान, कुछ भी अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर देना और मुझे बताना कि क्या तुम पाकिस्तान से हो, पाकिस्तान से नहीं भी होगे तुम मुस्लिम भी हो फिर भी तुम कर देना, क्योंकि मैं ना वो वाली चीज से निकलना चाहती हूँ और निकालना चाहती हूँ लोगों को कि भाई जो भी डिफरेंसेस है ना दिमाग में निकाल दो, वो भी इंसान है वहां पे बैठे, उनको भी स्किन की प्रॉब्लम्स आती है, हमें भी आती है। तो मेरा बस ये वीडियो बनाने का छोटा सा यही कंसेप्ट था, ज्यादा इसमें मैंने आपको बातें नहीं बताई हैं, बस दिल की बातें शेयर की हैं कि I want कि वो दुश्मनी वाली चीज, लड़ाइयां वाली चीज खत्म होए, क्योंकि मैं इंडिया में बैठ के आपकी हेल्प कर रही हूँ, कोशिश मैंने पूरी की है कि प्रोडक्ट लिस्ट पता लग जाए, अभी भी करूंगी। आप लोग फिर भी पता है एक काम कर सकते हो, मुझे स्क्रीनशॉट्स भेज सकते हो आप इंस्टाग्राम पे भेज दो, इंस्टाग्राम पे मैं डॉक्टर हरनीत नाम पे आईडी है, वहां पे मुझे स्क्रीनशॉट्स भेज दो अपने प्रोडक्ट्स के और प्रोडक्ट्स के अंदर इंग्रेडिएंट्स कौन से हैं। आप मेरी खुद ही मदद करो वहां के जो भी, यार ये सॉरी ये हिजाब ना, मेरा हिजाब नहीं रहा, पता नहीं क्या बन गया, ठीक है। तो आप लोग मुझे खुद ही कमेंट करके ना बता दो कि आपके वहां, मतलब मैसेज करके बता दो कि आपके वहां पे कौन से कौन से प्रोडक्ट्स हैं। हम उन प्रोडक्ट्स के बारे में मैं पूरी डिटेल में स्टडी करके फिर एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगी PAKISTANI SKINCARE के ऊपर या मुस्लिम स्किन केयर के ऊपर। फिलहाल मुस्लिम जो इंडिया में हम वो लोग तो इबा हलाल और ये कुछ और जो ब्रांड्स के नाम लिए इनको ट्राई करो और मुझे बताओ आपकी स्किन कैसी है। और बाकी जो पाकिस्तानी है यार आपके लिए तो भाई क्या ही बताऊं, मतलब बड़ी खुशी सी होती है कि वहां से भी लोग इतना प्यार देते हैं, क्योंकि you know दिल तो वहीं पे है, क्योंकि you know Nankana Sahib and क्योंकि सिख भी है रहते हैं, हिंदू भी वहां रहते हैं, इंडिया में भी मुस्लिम्स रहते हैं, तो पता नहीं इतना फस, इतना लाइक स्यापा, लड़ाई झगड़ा है किस चीज का। एंड में हम सब इंसान ही तो है ना। मैं एक औरत हूँ, एक लड़की हूँ, जब मैं सिर के ऊपर दुपट्टा ऐसे ले लेती हूँ तो मैं हर, मतलब मेरा नाम जैसे घर का सना है तो मैं सना खान बन जाती हूँ, ठीक है। जब ये दुपट्टा मेरा ऐसे हो जाता है तो मैं हरनीत कौर हो जाती हूँ, ठीक है। तो जब ये दुपट्टा मेरा निकल के, ठीक है, ऐसे हो जाता है, सिंपल है ना, नॉर्मल, तो मैं सना शर्मा बन जाती हूँ, ठीक है। और जब ये दुपट्टा होता ही नहीं है या टी शर्ट होती है या फिर you know stylish तरीके से कुछ ले लिया होता है मैंने ऐसे साइड पे, तो मैं क्या बन जाती हूँ, सना गोंजाल्वेस बन जाती हूँ, I don't know, Sana Smith बन जाती हूँ, डॉक्टर हरनीत स्मिथ बन जाती हूँ, मुझे नहीं पता। मैं Christian, Hindu, Sikh, Muslim, end of the day हम सब लोग क्या हैं, हम, मैं औरत हूँ, मैं औरत ही रहूंगी भाई। ये सब एक पहरावा, एक सोसाइटी, एक एक पर्सनालिटी ट्रेट या कह लो भी एक अपनी नेशनैलिटी ट्रेट है, पर ये सब चीजें पीछे रह जाती हैं जब तुम दिल से अच्छे हो ना, जब तुम दिल से कदर करते हो बाकी रिलीजन्स की, बाकी कास्ट्स की, बाकी सब लोगों की, तो I think वो प्यार झलकता है। तो क्या तुम्हें मेरी वीडियो में प्यार प्यार झलकता हुआ नजर नजर आया? अगर तो आया तो प्लीज यार मैं अच्छे से कमेंट की वेट करूंगी इस वीडियो के नीचे, अच्छा सा प्यारा सा कमेंट कर देना, फिर मैं बहुत खुश होंगी। मुझे पता लगेगा कि सरहद पार से भी लोग हैं जो मुझे देखते हैं। एंड भैया बस दिल से वीडियो बनाई है, दिल से ही कमेंट कर देना, ठीक है। अल्लाह ताला आपकी सारी विशेष पूरी करें, आप सबकी स्किन अच्छी करें, जितनी मदद हो सकेगी मैं you know करूंगी। खुदा ना खास्ता ना वीडियो बना पाई तो भाई नाराज मत हो जाना। तो इंशाल्लाह वीडियोस बनती रहेंगी और इंशाल्लाह और माशाल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह हम अगली वीडियो में मिलेंगे इंशाल्लाह। मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ, मैं सही बोल रही हूँ कि नहीं ये भी बताना, मैंने काफी सारे शब्द यूज किए हैं, मैं बताना मैं सही यूज किए हैं कि नहीं किए हैं, ठीक है। ओके, इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे। ओके बाय। <laughs> बाय नहीं, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। <laughs>